कूदे जो पीएससी में होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। पिछले कक्षा में हम जल प्रदूषण को समझ रहे थे, साथ ही इसके पहले हम जल के महत्व को समझ रहे थे और जल प्रदूषण से होने वाली बीमारियों को भी हम देख चुके थे। आज जो कक्षा होगी वो जल प्रदूषण को रोकने के उपाय से होगी, साथ ही कुछ बीमारियां भी हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये भी हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, एग्जाम में अक्सर देखने को मिलता है कि मच्छर के कारण होने वाली बीमारियां पूछा जाता है और ये भी पूछा जाता है कि कौन से मच्छर के काटने से क्या होता है। एक चीज और हमें ध्यान रखना है कि मक्खियों के कारण भी हमें बीमारियां होती हैं, तो मक्खियों से होने वाली बीमारियों को आज हम समझने का प्रयास करेंगे। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है, क्योंकि ये हैजा, टाइफाइड, ये सब जो चीजें होती है ना, वो आपके पानी के कारण होता है, जब वो पानी प्रदूषित हो जाती है, और उसका कारण भी क्या होता है, ये सभी चीजों का आपस में जुड़ना। समझेंगे, मक्खी से डायरिया, हैजा, टाइफाइड आदि बीमारियां फैलती हैं। किससे? मक्खी से। याद रखना है हमको, मक्खी से डायरिया होता है, हैजा होता है और आपका टाइफाइड भी होता है। तो इस चीज को ध्यान रखना है। मक्खियां ज्यादातर कहाँ होती हैं? तो मक्खियां गंदे नाले, कचड़े पर बैठती हैं और अपने पैरों से बीमारी के कीटाणु लगाकर बिना ढके खाने पर बैठ जाती हैं। उसे खाकर हम भी बीमार पड़ जाते हैं। इससे निद्रा रोग भी अत्यधिक होता है। इसे हम नॉर्मल नहीं लेंगे। वास्तव में मक्खी के कारण भी बहुत सारी बीमारियां देखने को मिलती है और हम में से कई ऐसे हैं जो इस बीमारी से क्या हो चुके हैं, ऑलरेडी ग्रसित हो चुके हैं। तो ये किसकी बात हो गई? ये हो गई मक्खियों से होने वाली बीमारियों की बात। तो इनका नाम आपको याद रखना है, डायरिया, हैजा और टाइफाइड। चूंकि ये भी प्रदूषित जल के कारण होते हैं, इससे ये संबंध है, तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखिए, ईवीएस का सिलेबस आपको दे देता है, भले वो हमें छोटा लगता है, लेकिन घूम फिर कर यहाँ से सवाल हमें देखने को मिलते हैं।
तो टॉपिक भी कवर करते चलना है हमें। आगे देखेंगे, अब जो आपका टॉपिक है आज इसी की हम बात कर रहे थे, जल प्रदूषण को रोकने के उपाय। हमने जल के महत्व को समझा, कितना इंपॉर्टेंट है उसका हमारे लाइफ में। अगर वो जल प्रदूषित हो जाए तो कैसे वो अमृत हमारे लिए जहर के समान हो जाता है, ये सारी चीजों को समझे। अब उस जहर को दूर करने के लिए कौन-कौन से उपाय है या जल प्रदूषण को रोकने के कौन-कौन से उपाय हैं, ये सारी चीजों को आज हम समझेंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, प्रदूषित जल जीव जंतुओं के लिए बहुत ही क्या होता है, हानिकारक होता है, हार्मफुल होता है। अगर ये हमारे लिए अमृत हो सकता है तो इसका प्रदूषित होना हमारे लिए जहर भी हो सकता है। दूसरी चीज, प्रदूषित जल के द्वारा अनेक रोगाणु शरीर में पहुंचकर घातक बीमारियों को जन्म देते हैं, जिससे जान का खतरा बन सकता है या बढ़ सकता है। अब देखिए, हम पानी क्या करते हैं, ऐसा तो नहीं कि हम पानी में नहा रहे हैं तो ज्यादा बीमारी होता है। जैसे हम कभी-कभी क्या करते हैं, पानी पीते हैं। जैसे हम देख सकते हैं अगर ये पानी प्रदूषित है, अगर हम इसे पीते हैं तो ये हमारे शरीर में जाएगा और विभिन्न प्रकार की बीमारियों को जन्म देगा। तो इसके उपाय के क्या-क्या कारण होंगे हम इसको समझेंगे। देखेंगे यहाँ, इस कारण जल के प्रदूषण को रोकना अति आवश्यक हो गया है। अगर इसी प्रकार जल का प्रदूषण स्तर बढ़ता गया तो एक दिन हम सभी इस धरती पर रहना दुर्भर हो जाएगा। हम सभी का क्या हो जाएगा, इस धरती पर रहना दुर्भर हो जाएगा, जिस प्रकार हम मानव ने बाकी जीवों का रहना दुर्भर कर रखा रहा है। इसी प्रकार जैसे हम बाकी मानव जो है ना, हम मानव हैं तो हम सभी क्या कर रखे हैं, सभी जीव जंतु है उनका जीना दुर्भर कर रखे हैं, तो ये जल प्रदूषण भी ना हमारा जीना दुर्भर कर रखेगा। इसलिए हमें इस चीज का ध्यान रखना है। हम सभी का कर्तव्य है कि हम जिस पर नियंत्रण करें और जल को प्रदूषित के उपाय खोजें। हम किस पर नियंत्रण करें, हम जल प्रदूषण पर नियंत्रण करें। हम जल का तो बहुत ज्यादा उपयोग करते हैं, मानते हैं कि इसके बिना हमारा अस्तित्व नहीं है, ये हमारे लिए बहुत उपयोगी है, पर इसके प्रदूषण को रोकने के लिए कोई ध्यान नहीं दे रहा है। आप देखेंगे अगर इस धरती पर 100% मनुष्य है तो केवल 10% लोग ही क्या है, सक्रिय है इन सब चीजों पर ध्यान देने के लिए, जल को प्रदूषण से बचाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। जल प्रदूषण को रोकने के निम्न उपाय हैं जिन्हें हम कुछ बिंदुओं के आधार पर समझने का प्रयास करेंगे। हम कुछ बिंदुओं के आधार पर भी जल प्रदूषण को रोक सकते हैं, हम अपने डेली लाइफ में इन चीजों को कर सकते हैं। सबसे पहले हम सभी को कृषि कार्य में रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग की जगह पर जैविक उर्वरकों की कृषि कार्य में अधिक बढ़ावा देना चाहिए। इसका अर्थ क्या है, आप देखेंगे कि हम कम समय में ज्यादा उत्पादन करना चाहते हैं, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, विभिन्न प्रकार के जो रासायनिक उर्वरक होते हैं उन सभी का प्रयोग कर रहे हैं। हम लोग जैविक उर्वरक पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम लोग यूरिया खाद वगैरह ज्यादा उपयोग कर रहे हैं। तो ये सब ना जब बह कर जाते हैं, जब ये खेतों के पानी बह कर नदी तालाब में जाते हैं तो ये उस पानी को प्रदूषित करते हैं, गंदा कर देते हैं। तो एक ये जो रासायनिक उर्वरक होते हैं ना, ये भी जल प्रदूषण को क्या करता है, बढ़ावा देता है।
दूसरा है, जहां तक संभव हो सके किसी भी प्रकार के अपशिष्ट को जलाशयों में मिलाने से रोका जाए, साथ ही नदियों में शव प्रवाह या अस्थि विसर्जन जैसी परंपराओं के नाम पर जल प्रदूषण के बढ़ावा को कम किया जाए। हम क्या कर रहे हैं, आप देख सकते हैं अस्थियों को विसर्जित किया जाता है कहाँ पर, आपके नदी और तालाबों में। जैसे गंगा, गंगा जल क्या होता है, बहुत पवित्र होता है, तो माना जाता है कि अगर हम अस्थि को गंगा में विसर्जित करते हैं तो उनकी आत्मा को शांति मिलेगी, वो स्वर्ग पर जाएंगे। तो ये सभी जो धारणा है ना, ये क्या कर रहे हैं, जल बढ़ा, जल प्रदूषण को बढ़ावा दे रहे हैं। और कभी-कभी क्या होता है, आप देखेंगे शवों को विसर्जित कर दिया जाता है। अभी हाल ही में अभी नवरात्रि चल रहा था, इसके पहले गणेश चतुर्थी खूब धूमधाम से पूजा किया जाता है उनका, लेकिन विसर्जन के बाद जब आप देखेंगे, जब वो पानी में कभी किसी का, किसी मूर्ति का हाथ टूटा है, कभी सिर, तो कितना खराब लगता है देखने में। उनको जब विसर्जित किया जाता है तो बड़े धूमधाम से, लेकिन बाद में कोई मतलब उसका नहीं होता है। और उससे जो मूर्ति से जो कलर निकलते हैं, जो केमिकल निकलते हैं, वो हमको तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस पानी में जो जीव रहते हैं ना, उन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। तो ये सब लापरवाही हमारे द्वारा ही हो रहा है, हम मनुष्यों द्वारा ही हो रहा है। अगला है, घरों से निकलने वाले मलिन जल तथा वहित मल जल को एकत्रित कर एक शोधन संयंत्रों से पूर्ण उपचार के उपरांत ही नदी या तालाबों में विसर्जित किया जाना चाहिए। संभव हो तो इस प्रकार से उपचारित जल का प्रयोग खेतों में सिंचाई के लिए किया जाना चाहिए। ठीक है, आपके पास प्रदूषित जल है, मान लेते हैं पानी गंदा हो गया है, तो उसको साफ करने का भी तो सोल्यूशन है ना, आप उस सोल्यूशन का प्रयोग करिए, उसके बाद उसका उपयोग करिए। तो आप हम क्या कर रहे हैं, पानी को गंदा करते जा रहे हैं, गंदा करते जा रहे हैं, उसकी सफाई पर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो इस कारण भी क्या हो रहा है, दिन प्रतिदिन जल प्रदूषण होते जा रहा है। उसके उपाय पर ध्यान नहीं देने के कारण एक दिन ऐसा होगा कि हम सभी बहुत ज्यादा सीमित मात्रा में जल का उपयोग कर पाएंगे। तो ये भी क्या है, एक प्रकार का उपाय है जिसके द्वारा आप जल का प्यूरिफाई कर सकते हैं। और चाहे तो आपको लगता है कि आप इसे पी नहीं सकते तो कम से कम खेतों में सिंचाई के काम तो आ सकते हैं ना। तो इस तरह की चीजें हम कर सकते हैं। अगला है आपका फोर्थ पॉइंट देखेंगे, कस्बों, नगरों तथा महानगरों में शौचालय की स्थापना की जानी चाहिए। क्यों की जानी चाहिए? क्योंकि आप देखेंगे अभी तो वैसे बहुत कम देखने को मिल रहा है, नहीं तो पहले जब शौचालय नहीं हुआ करता था तो लोग खेतों में, तालाब के पास और जहां देखते थे खाली जगह वहां पर वो क्या करते थे, शौचालय करते थे, ठीक है, शौच करते थे। तो उसके कारण भी क्या होता था, हमारा जो पानी होता था वो प्रदूषित होता था। और यही सबको रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसका उपाय क्या है, इसका उपाय ये है कि कस्बों, नगरों और महानगरों में हम शौचालय की स्थापना करें, शौचालय का प्रयोग करें।
ताकि नदी, तालाब एवं झरनों में शौच को रोका जा सके। अब देखिए एक चीज याद रखिएगा कि हमारा लाइफ एक ऐसा होता है कि अगर समस्या आ रहा है तो निश्चित रूप से उसका समाधान भी आता है। कहा जाता है कि समस्या के साथ हमेशा समाधान जन्म लेता है, तो हर समस्या का समाधान होता है। अगर जल है तो जल प्रदूषण है, अगर जल प्रदूषण है तो जल को स्वच्छ रखने के कई उपाय भी हैं। तो इस चीज को हमें ध्यान रखना है। तो अगर शौचालय से, शौच से हमारा जल प्रदूषित हो रहा है तो उसका उपाय क्या है कि हम अपने नगर, कस्बों और जितने घर हैं वहां पर हम क्या करें, ये शौचालय की व्यवस्था करें। गवर्नमेंट इस पर बहुत ज्यादा बल दे रही है, तो हम आम नागरिक इसे हेल्प कर सकते हैं, इस पर अपना काम को कर सकते हैं। या हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट अगर इतना कुछ कर रही है तो क्यों ना हम उनके काम को थोड़ा बढ़ावा दें, उनकी थोड़ी सी मदद करें। अगला पॉइंट है, विद्युत शवदाह गृहों की स्थापना की जाए जिससे बिना जले अध जले शव कार्बनिक पदार्थ नदियों में प्रभावित ना हो, प्रवाहित ना हो। इसका मतलब क्या है? अब यहाँ पर विद्युत गृह की बात क्यों की जा रही है? अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे ना, ये क्या है, बॉडी है किसी की। अब इससे क्या होता है ना, हम बॉडी को जलाते हैं, कभी-कभी बॉडी क्या होता है, आधा जला होता है, आधा नहीं जला होता है। हम क्या करते हैं, बॉडी को नदी में भी बहा देते हैं। तो इससे क्या होता है ना, बहुत ज्यादा मतलब जहर, पॉइजन कह सकते हैं, इतना ज्यादा ये हानिकारक होता है जल के लिए, तो वो पानी को पूरी तरीके से खराब कर देता है। तो हम ये कर सकते हैं कि बॉडी को हम विद्युत शवदाह होते हैं वहां पर हम इन्हें जला सकते हैं या इनका आ, कह सकते हैं अग्नि संस्कार जो होता है वो कर सकते हैं। तो हम कभी-कभी क्या करते हैं, संस्कार के नाम पर, सामाजिक जो तत्व होते हैं उसके नाम पर ना बहुत सारी गलत चीजों को बढ़ावा देते हैं। जैसे आप पढ़ते होंगे पहले समाज में आ, सती प्रथा चलता था और इस तरह की चीजें, बाल विवाह चलता था, तो बहुत ज्यादा इसको मान्यता मिला हुआ था। लोग अगर इसके खिलाफ बात कर दे तो सीधा मौत के घाट उतार दिया जाएगा, इस तरह की चीजें होती थी। वास्तविकता ये हुआ कि अंत में इसका अ, समापन किया गया, चूंकि ये वास्तव में बहुत गलत था। तो ये सारी जो परंपराएं होती है ना, परंपरा के नाम पर हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करना, ये भी एक हद तक गलत है। तो हर समस्या का समाधान है, अगर आप लगता है कि आप संस्कार के साथ अग्निदाह कर सकते हैं तो आप प्रॉपर पूजा पाठ करिए और फिर इस विद्युत गृह में आप शव दाह कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, प्रदूषण नहीं होगा। इससे जो धुआं निकलता है ना, ये भी बहुत ज्यादा हम कह सकते हैं वायु को प्रदूषित करता है। पशुओं को जल में नहलाने से रोगाणुओं के फैलने की संभावना रहती है। अब क्या करते हैं, पशुओं को नहला रहे हैं, तालाब में ही कपड़ा धोना है, तालाब में ही पशुओं को नहलाना है, खुद भी नहाना है, बर्तन भी धुलना है, और वही पशु उसमें पानी भी पीते हैं और भी जो जीव रहते हैं वो उसमें निवास करते हैं। तो बहुत ज्यादा क्या हो रहा है, इसका बुरा असर देखने को मिल रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, पशुओं को तालाबों पे नहला रहे हैं, महिलाएं कपड़ा धुल रही है, और जब कपड़ा धुलते हैं तो उसमें भी तो साबुन में कितना केमिकल होता है, तो ये क्या सही है? ये सही नहीं है। तो इसका उपाय क्या है? तो इसका उपाय ये है कि हम जो पशुओं को जल से नहलाते हैं जो आपके नदी तालाब में, उससे रोगाणु फैलने की संभावना बहुत अधिक होती है। साथ ही तालाब में कपड़ा धुलने जैसी गतिविधियों से भी जल क्या होता है, प्रदूषित होता है। इसीलिए नदियों तालाबों में नहलाने एवं कपड़ा धुलने पर प्रतिबंध लगाया जाए, क्योंकि इसके भी बहुत सारे समाधान हैं। आप पशुओं को घर पर नहलाइए, थोड़ा सा तो पानी इनको लगता है, इतने से पानी के लिए हम क्यों पूरा तालाब बर्बाद कर रहे हैं। कपड़ा धुलने के लिए भी थोड़ा दो ही बाल्टी पानी लगता है, दो ही बाल्टी का यूज करिए, पूरा तालाब गंदा करने की क्या जरूरत है। तो हर चीज का समाधान है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है, गंदे नालों का जल नदी तालाब में मिलाने के पूर्व रासायनिक विधियों के द्वारा साफ करना। अब क्या होता है, आप देखेंगे नगर कस्बों में अक्सर बड़ी-बड़ी नालियां होती हैं, तो वहां के पानी को क्या कर दिया जाता है, सीधा नदी तालाबों में बहा दिया जाता है। मतलब पूरा अत्याचार ना नदी तालाबों पर हो रहा है। कुछ भी कर रहे हैं, शौच कर रहे हैं, पशुओं को नहला रहे हैं, कपड़ा धुल रहे हैं, या फैक्ट्री से निकलने वाला पानी हो या नलियों से निकलने वाला पानी हो, जितना भी गंदा सब पानी होता है कहाँ बहा रहे हैं, नदियों तालाबों में बहा रहे हैं। तो पूरा जो असर हो रहा है वो वहीं पर देखने को मिल रहा है। और ऐसा नहीं है कि उसको छोड़ देते हैं, उसका उपयोग भी प्रॉपर किया जाता है, इसीलिए लोग बीमार भी पड़ते हैं, चाहे वो कोई भी हो, बीमार निश्चित रूप से पड़ेगा ही। तो हम क्या करें, इनको अगर हमें मिलाना ही है, अगर हमें लगता है कि पानी का हम प्रॉपर उपयोग करें, तो सबसे पहले इनको रासायनिक विधियों के द्वारा साफ कर लें, फिर जब साफ हो जाए फिर हम नदी तालाबों में बहा दें। गंदा पानी बहाना मतलब हम इसका रिसाइकल भी कर सकते हैं। साथ ही हम एक गलती ये कर रहे हैं कि हम पूरे शुद्ध पानी को अशुद्ध पानी में परिवर्तित कर रहे हैं और पानी की कमी, पानी की तंगी कह कहकर चिल्लाते रहते हैं, तो ये भी एक प्रकार से गलत है। ठीक, तो इस चीज का ध्यान रखना है हमें कि गंदे नाली जो जल होते हैं, गंदी नाली का जो जल होता है, इनको मिलाने से पहले नदी तालाबों में इनको साफ कर लेना चाहिए। अब आप देखिए, ये है मान लीजिए आपका गंदा पानी, अब नल से ये पानी कहीं पर आ रहा है, अब आप देखेंगे टंकी वगैरह में भी पानी होता है, वो भी साफ नहीं होता है, कोई पानी इस तरह का पी रहा है, प्रॉपर उसकी सफाई नहीं हो रही है, तो इसको भी पीने से क्या होते हैं, बच्चे बीमार पड़ते हैं, बड़े भी बीमार पड़ते हैं, कोई भी बीमार पड़ सकता है। तो इस चीज का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। तो ये सब क्या है, आपके उपाय हैं। और बहुत बड़ी चीज क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम कह सकते हैं जागरूकता। अगर मनुष्यों में जागरूकता होगा, हम जहां पर रहते हैं, अगर आम नागरिकों में जागरूकता होगा तो निश्चित रूप से कोई भी चीज गंदी नहीं होगी ना। ये कह सकते हैं हमारा पर्यावरण प्रदूषण ही नहीं होगा, क्योंकि जल प्रदूषण आप देखते हैं, ध्वनि प्रदूषण देखते हैं, आप रेडियो धर्मी प्रदूषण देखते हैं, आप जल प्रदूषण देख रहे हैं। अगर जनता बहुत ज्यादा एक्टिव होगी, अगर हम आम नागरिक बहुत ज्यादा एक्टिव होंगे तो इस तरह की समस्या देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि हम एक्टिव होंगे तो गवर्नमेंट एक्टिव होगी। लेकिन यहाँ पास क्या है, यहाँ पास उल्टा है, हम एक्टिव नहीं है लेकिन गवर्नमेंट एक्टिव है। उल्टा हम क्या करते हैं, कभी-कभी हम विरोध पे उतर जाते हैं, तो उससे भी ना बुरा असर देखने को मिलता है। चलिए, जनमानस में जल प्रदूषण को रोकने की जागरूकता पैदा करना चाहिए। अगर जो लोग जागरूक है वो जगह-जगह जाकर इस तरह का पोस्टर या रैली निकाल सकते हैं कि जल बचाओ, जल को प्रदूषित होने से रोको, तो इस तरह से भी हम लोगों को जागरूक कर सकते हैं। तो ये भी एक प्रकार का तरीका है जल प्रदूषण को रोकने का।
जल संरक्षण से संबंधित संस्थाएं। अब देखिए, जल को ना संरक्षित करने के लिए, उन्हें सुरक्षित करने के लिए कई सारी संस्थाएं भी हैं। कौन-कौन सी संस्थाएं हैं? तो सबसे पहले तरुण भारत संघ। आप अगर CTET का एग्जाम देंगे ना, CTET में ये क्वेश्चन देखने को यहाँ से मिलता है, तरुण भारत संघ क्या है? तो ये क्या करता है, ये जल को प्रदूषित जो होते हैं ना, जल के संबंध में जागरूकता पैदा करता है। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखेंगे यहाँ पर। तरुण भारत संघ भारत की एक गैर सरकारी संगठन है, मतलब इसमें गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप नहीं है, गैर सरकारी मतलब इसमें सरकार नहीं है। ये आम जो जनता है उन्हीं के द्वारा बनाया गया एक संगठन है जिसमें लोग जल को प्रदूषण होने से रोक रहे हैं। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना याद रखिएगा 30 मई 1975, क्योंकि आपके एग्जाम में जल से संबंधित सवाल बनते हैं तो अगर उनको थोड़ा सा एग्जाम का लेवल बढ़ाना होगा तो जितनी भी संस्थाएं हैं जल प्रदूषण को रोकने के लिए उससे संबंधित संस्थाओं से सवाल कर सकता है। तो इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना 30 मई 1975 को हुई। तरुण भारत संघ ने राजस्थान के हजारों गांव, चूंकि राजस्थान में पानी की बहुत ज्यादा कमी देखने को मिलती है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक बाल्टी फेंकते हैं, एक बाल्टी में नहाते हैं, एक बाल्टी और बर्बाद करते हैं, थोड़ा सा कपड़ा धोने के लिए पूरा पानी बर्बाद करते हैं। लेकिन राजस्थान के लोगों से पूछिए कि पानी की कीमत क्या होती है। तो इस चीज को हमें समझना होगा। तो तरुण भारत संघ ने क्या काम किया है? इस संघ ने राजस्थान के हजारों गांव जो बेपानी होकर उजड़ गए थे, सोचिए, उनका पुनर्वास किया है। किसने? तरुण भारत संघ में। मतलब राजस्थान के कई ऐसे लोग थे, कई ऐसे गांव थे, या ये कह सकते हैं कि वहां पर इतनी ज्यादा तंगी आ गई थी पानी की, लेकिन तरुण भारत संघ ने इसका क्या किया, मदद किया। जल पुरुष, अच्छा इनका नाम याद रखिएगा, जल पुरुष का नाम याद आता है, पूछा जाता है एग्जाम में हमेशा। जल पुरुष कौन है? राजेंद्र सिंह इसके प्रमुख सदस्य माने जाते हैं। आप इमेज से देख सकते हैं यहाँ पे, ये क्या है, इसके प्रमुख सदस्य माने जाते हैं, ठीक। तो इनका नाम भी ध्यान रखना है। ज्यादातर ना ये सवाल CTET में देखने को मिला है। भीम संघ, ये भी CTET, CTET वाला ना डायरेक्ट सवाल इनसे कर लेता है। बाकी आप शिक्षाकर्मी हो, चाहे आप किसी भी स्टेट के टेट का एग्जाम दे रहे हो, वहां पर भी ये उपयोगी साबित हो सकता है। यह संस्था कर्नाटक के होलगुंडी में कार्यरत है, जो बच्चों की एक विशेष संस्था है। भीम संघ ये बच्चों की संस्था है, वो तो बड़े लोगों की संस्था थी, लेकिन ये जो भीम संघ है ये बच्चों की संस्था है, जो क्या कर रहे हैं, पानी को बचाने के लिए, पानी को प्रदूषित होने से बचाने के लिए इस पर काम कर रहे हैं, पुरजोर मेहनत कर रहे हैं।
अब ये इससे पहले हमने क्या देखा, संस्था देखा। अब अगला है भारत में जल संरक्षण परियोजनाएं। देखिए ये ना एक प्रूफ है, हम कह सकते हैं कि जरूरी नहीं है कि हम जागरूक नहीं है तो बाकी लोग जागरूक नहीं है। यहाँ सरकार भी जागरूक है, कुछ आम जनता भी जागरूक है, यहाँ तक कि कुछ संस्थाएं भी बनाई जा रही है। तो हम इन्हें क्या कर सकते हैं, बढ़ावा दे सकते हैं, इनकी कुछ मदद कर सकते हैं। कभी-कभी ना कुछ करके भी ना अगर हम थोड़ा सा उनको सपोर्ट कर दे या सिर्फ हम उनके काम को बढ़ावा दे दे, तारीफ कर दे या उन्हें उत्साहवर्धन कर दे, ये भी बहुत ज्यादा होता है। तो इस चीज को हम कर सकते हैं। अब देखिए भारत में जल संरक्षण संबंधी परियोजनाएं, मैं बार-बार कह रही हूँ कि एग्जाम का लेवल बढ़ चुका है, कंपटीशन बहुत ज्यादा हो चुका है, तो अब बहुत ज्यादा अलर्ट रहना है, हर तरीके से आंख कान हर चीज खोल के रखना है और नोट्स प्रॉपर बनाते भी चलना है और चीजों को याद रखना है। सबसे पहला है आपका जल जीवन मिशन। याद रखिएगा जल संरक्षण से संबंधित योजना क्या है, पहला आपका जल जीवन मिशन, दूसरा है आपका पीएम कृषि सिंचाई योजना, तीसरा है आपका सही फसल अभियान, मिशन अमृत सरोवर आदि जैसी योजनाओं की सूची भारत में जल संरक्षण में क्या करती है, मदद करती है। तो ये सब क्या है, ये कुछ भारत में जल संरक्षण से संबंधित कुछ परियोजनाएं हैं जिसके कारण आज भी आप देखेंगे ना जल प्रदूषण को रोकने के लिए जो काम चल रहे हैं ना, सब इन्हीं के कारण चल रहे हैं। जो संस्थाएं हैं, जो आम जनता जो काम कर रही है, जो सरकार काम कर रही है, उसके कारण आज हम थोड़े से सुरक्षित हैं। आज जो पानी की आपदा की थोड़ी सी हम कमी महसूस कर रहे हैं, जो ज्यादा होना चाहिए, उस थोड़ी सी कमी के कारण जिम्मेदार कौन है आपके, यही लोग हैं। अगर हो सकता है ये ना हो तो हम बहुत ज्यादा कमी महसूस करें। तो यही सब चीजें हैं जो जल, अ, संरक्षण का काम करते हैं। सरदार सरोवर परियोजना याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपका, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए कोई पर्टिकुलर एग्जाम नहीं लगेगा, ये कहीं पर भी पूछ देगा क्योंकि बहुत ज्यादा अच्छा फैक्ट है ये। सरदार सरोवर परियोजना भारत की सबसे बड़ी जल संसाधन परियोजनाओं में से एक है। यहाँ पर डायरेक्ट सवाल बन सकता है कि बताइए सबसे बड़ी जल परियोजना संस्था कौन है, ये भी कह सकते हैं ये सबसे बड़ी परियोजना में से एक है। कौन सा? सरदार सरोवर परियोजना। तो ये सबसे बड़ी जल संसाधन परियोजना है। यह चार प्रमुख राज्यों, दूसरा सवाल क्वेश्चन एक क्या बना कि सबसे बड़ी, अ, जल संरक्षण परियोजना, तो सरदार सरोवर परियोजना। दूसरा सवाल अगर आपसे करता है कि बताइए यह, अ, जो जल संरक्षण परियोजना है, जो भारत की सबसे बड़ी परियोजना है, वह किन राज्यों से होकर गुजरती है या किन राज्यों को हम कह सकते हैं किन राज्यों के लिए मुख्य रूप से है, तो ये है आपका महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान को किया गया है, क्योंकि यहाँ पर पानी की बहुत ज्यादा कमी को महसूस किया गया है। तो सबसे बड़ी परियोजना का नाम याद रखना है, किन चार राज्यों से संबंधित है, तो ये महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान में है। चलिए आगे देखेंगे।
चलिए, तो हमने क्या देखा अभी आज की कक्षा में? हमने देखा कि मक्खियों के कारण होने वाली जो बीमारियां हैं उसको समझे, क्योंकि पिछली कक्षा में हम जल प्रदूषण से होने वाली बीमारियों को कवर कर रहे थे, तो मक्खियों से होने वाली बीमारियों को नहीं छोड़ना है क्योंकि ये भी गंदे पानी के कारण फैलता है, ये वहीं पर ज़्यादातर रहता है। दूसरी चीज़ ये हमने ये समझा कि जल प्रदूषण को रोकने के क्या-क्या उपाय हैं। ये तो उपाय की बात हो गई कि हम कैसे किसी काम को दूसरे तरीके से करें तो जल प्रदूषण को रोका जा सकता है। तीसरी चीज़ हमने ये देखा कि ऐसी कौन-कौन सी संस्थाएं काम कर रही है जल प्रदूषण को रोकने के लिए, उनका संरक्षण करने के लिए, तो हमने संस्थाओं को देखा, ठीक। और अगला हमने देखा कि भारत में ऐसी कौन सी परियोजनाएं चल रही हैं जो संरक्षण, जल संरक्षण को बढ़ावा दे रही हैं। साथ ही हमने सबसे बड़ा परियोजना जो है भारत में चल रहा है उसको भी आज हम समझे हैं। ऐसे ही आप पढ़ते रहें और एग्ज़ाम के लिए बिल्कुल आप जागरूक रहें, तभी आप एग्ज़ाम निकाल पाएंगे और चीज़ों को नोट करते चले। आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।